Hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है sanjiv manjotra और आज हम जो टॉपिक लेके आए हैं वो है बहुत ही बेसिक सा। बेसिक है, आसान भी है, पर कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स को यहाँ पे भी आ, हम कह सकते हैं कंफ्यूजन हो जाती है। और वो कंफ्यूजन कहाँ पे होती है मैं आपको बताऊंगा। और इससे पहले हम Redox reaction जो पढ़ चुके हैं, उससे पहले हमने क्या किया था पिछले लेक्चर्स में, उसमें पहले दो लेक्चर्स में हमने Oxidation नंबर किया था, तीसरे में भी Oxidation नंबर किया था, पर तीसरे में क्या था, एक्सेप्शनल केसेस किए थे। ठीक है, अगर आपको Oxidation के बारे में नहीं पता तो आपको मैं आई बटन पर लिंक दे दूंगा, वहां पे आप, वहां से आप देख सकते हैं। तो अब मैं क्या कह रहा था कि स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होती है छोटी सी बात की कि Oxidation क्या होती है, reduction क्या होती है, उसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, तो ये oxidation reduction कंसेप्ट कहां से आया, Redox reaction में क्या है, क्या चीज क्या है ये, ये Redox reaction क्या चीज है। Redox reaction नाम से पता चल रहा है, रेड ऑक्स, रेड का मतलब reduction, ऑक्स का मतलब Oxidation, ये चीज। अब देखो Oxidation reduction दोनों साइमल्टेनियसली होती है। कहो जी आप Oxidation क्या होती है, reduction क्या होती है। देखिए Oxidation का पहले कॉन्सेप्ट आया था, क्लासिकल कॉन्सेप्ट आया था, उस पर मैं अभी नहीं जाने वाला। जो हमारा लेटेस्ट कॉन्सेप्ट चलता है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्सेप्ट, उस पर बात करूंगा, क्योंकि सारी इलेक्ट्रॉनिक जो हमारी कह सकते हैं electrochemistry या हमारी Redox reaction है उस पर टिकी हुई है। ठीक है, तो आपको ये छोटा सा फर्क नजर आना चाहिए कि Oxidation क्या होती है, reduction क्या होती है, oxidising agent क्या होते हैं, reducing agent क्या होते हैं। क्योंकि जब हम Oxidation बोलते हैं तो कहते हैं यार वो reducing agents है, अगर वो reduction बोलते हैं तो क्या वो oxidising agents है, तो उसमें कंफ्यूजन होती है। उस कंफ्यूजन को आज हम दूर करेंगे। बड़ी छोटी सी बात है, हालांकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स को वो चीज़ आती होगी, पर ये वीडियो उनके लिए जो स्टूडेंट्स बेसिक नहीं जानते, जिनको oxidation reduction के बारे में नहीं पता, ठीक है, तो उनका आज डाउट क्लियर करने जा रहा हूं। ठीक है, तो आप ध्यान से इस वीडियो को देखिए। तो देखिए सारी कहानी किसकी है, इलेक्ट्रॉन्स की। इलेक्ट्रॉन्स की कौन सी कहानी, मतलब इलेक्ट्रॉन्स लूज या गेन। कोई भी एटम या आयन या मॉलिक्यूल वो क्या करेगा, या तो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा या इलेक्ट्रॉन गेन करेगा। अब लूज कौन करेगा, गेन कौन करेगा, ठीक है। अब जो लूज करेगा वो क्या होगा, जो गेन करेगा वो क्या होगा, ये चीज है। इसी चीज पे टिकी है हमारी Oxidation and reduction. चलो अभी मैं शॉर्टकट आपको बताता हूं फटाफट से। मैं कहता हूं जी रिग ऑयल क्या होता है। रिग ऑयल, ये कोई ऑयल कंपनी नहीं है। रिग का मतलब reduction, reduction is gain, oxidation is lose. Reduction का मतलब गेन करना, किसको? इलेक्ट्रॉन्स को। Oxidation का मतलब लूज करना, किसको? इलेक्ट्रॉन्स को। तो यहां से कहानी निकल गई, हमें पता चल गया, रिग ऑयल से पता चल गया। पर अब हम इसे डिटेल में डिस्कस करते हैं। देखो रिग का मतलब क्या था? Reduction is gain, oxidation is lose. यहां पे आपको कंफ्यूजन नहीं होगी, अगर ये चीज याद रखोगे, ये ट्रिक याद रखोगे तो आपको आसानी रहेगी समझने में। चलो अभी हम एक्चुअल में देखते हैं कि है क्या। देखिए सबसे पहले हमारे पास कॉन्सेप्ट तो क्लासिकल कॉन्सेप्ट आया था, पर हम बात करेंगे, बात करेंगे हमारे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्सेप्ट की, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्सेप्ट की। देखिए Oxidation क्या कहती है, Oxidation क्या कहेगी, इसमें क्या आएगा, the process, the process in which, in which the loss of electrons by an atom, ion और मॉलिक्यूल। वो प्रोसेस जिसमें एटम, आयन या मॉलिक्यूल इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, लूज करेगा, इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा। ठीक है, कहने का मतलब क्या है, कोई भी स्पीसीज, चाहे वो एटम हो, चाहे आयंस हो, चाहे मॉलिक्यूल्स हो, जब वो अपने इलेक्ट्रॉन लूज करेंगे, लूज का मतलब जो उनके आउटरमोस्ट शेल में जो इलेक्ट्रॉन्स है वो दे देंगे, छोड़ देंगे, तो वो क्या होगी, दैट इज द Oxidation. क्या होगी, दैट इज द Oxidation. अब, अब क्या होगा, जब Oxidation होगी, Oxidation होगी तो क्या होगा, Oxidation जैसे हुई चार्जेस में फर्क पड़ेगा। ये चीज ध्यान रखना भी, यहां पे मैं यहां पे लिख देता हूं, जैसे ही Oxidation हुई, जैसे ही इलेक्ट्रॉन लूज हुए, जैसे ही इलेक्ट्रॉन क्या हुए, लूज हुए, तो पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा, नेगेटिव चार्ज घटेगा। ये चीज याद रखनी है। पहले सिंपल सा याद रखो, Oxidation क्या होती है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। कौन करेगा, एटम, आयन, मॉलिक्यूल अपने इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। Oxidation में इलेक्ट्रॉन लूज होते हैं, जब लूज होंगे तो ऑब्वियसली क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा, नेगेटिव चार्ज कम होगा। तो जो रिडक्शन होगी वो उससे उलट होगी। Oxidation में इलेक्ट्रॉन लूज होते हैं, रिडक्शन में इलेक्ट्रॉन्स गेन होते हैं। ठीक है, अभी फिलहाल रिडक्शन पे नहीं मैं जाऊंगा, अगर आप दोनों पैरेलल करोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे। ठीक है, तो मेरी आपको यही सलाह है कि आप क्या करो, जब भी oxidation reduction समझो, नहीं पता चल रही थी, एक चीज को याद रखो, चाहे Oxidation को चाहे रिडक्शन को, ठीक है। अगर आप दोनों मिक्स करोगे तो फिर वाकई खिचड़ी पक जाएगी वहां पे, ठीक है। तो हमारा Oxidation का मतलब क्या है? The process in which the loss of electron by an atom, ion और मॉलिक्यूल, ठीक है। तो इसमें क्या होती है कि इलेक्ट्रॉन्स, एटम्स अपने इलेक्ट्रॉन्स को लूज, या लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब इलेक्ट्रॉन्स जो भी एटम होंगे, आयन होंगे, मॉलिक्यूल्स होंगे, वो क्या करेंगे, अपने इलेक्ट्रॉन्स को लूज करेंगे, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, तो वो क्या होगा, that is Oxidation. अब Oxidation जैसे होती है तो पॉजिटिव चार्ज बढ़ता है और नेगेटिव चार्ज डिक्रीज होता है, ठीक है। वो आपको अभी मैं एग्जाम्पल से समझाने वाला हूँ, ठीक है, ठीक है। अब मैंने क्या कहा कि Oxidation में क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा, नेगेटिव चार्ज डिक्रीज होगा, यही Oxidation में ये बता रहा हूं। अब देखो जैसे ही इलेक्ट्रॉन लूज हुए पॉजिटिव चार्ज बढ़ा, जीरो से क्या आ गया, प्लस वन आ गया ना, ये प्लस टू से प्लस टू प्लस थ्री हो गया, मतलब पॉजिटिव चार्ज बढ़ रहा है। जैसे इसने इलेक्ट्रॉन्स लूज किए नेगेटिव चार्ज कम हो रहा है, ये टू नेगेटिव से क्या आ गया, वन नेगेटिव आ गया, ठीक है। अब देखो कैसे हुआ ये, इसे ध्यान से समझो। सोडियम का क्या होता है, सोडियम क्या है, सोडियम का आपको पता है ना, टू एट वन। जब ये अपना एक इलेक्ट्रॉन निकाल देगा तो मैंने कहा जब भी कोई इलेक्ट्रॉन लूज करता है तो चार्ज क्या आता है, पॉजिटिव, केटाइन बनता है। क्या बनता है, केटाइन। तो ठीक है, यहाँ पे कोई अभी चार्ज नहीं था, जैसे इसने इलेक्ट्रॉन अपना छोड़ा, इलेक्ट्रॉन लूज किया तो क्या बन गया, प्लस वन। क्या बना, प्लस वन, मतलब जीरो से प्लस वन आ गया, मतलब पॉजिटिव, पॉजिटिव चार्ज बढ़ गया। कब बढ़ा, जब उसने अपना ये वाला इलेक्ट्रॉन छोड़ दिया। इलेक्ट्रॉन छोड़ दिया मतलब, छोड़ दिया मतलब लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स को लूज किया। जैसे लूज किया तो क्या हो गया, ये इस पे पॉजिटिव चार्ज आ गया, मतलब पॉजिटिव चार्ज जीरो था, यहां से प्लस वन आ गया, मतलब जीरो से प्लस वन चला गया, मतलब इंक्रीज हो गया। इंक्रीज क्या हुआ, पॉजिटिव चार्ज इंक्रीज हुआ ना। वैसे यही चीज है, ये एफ ई टू प्लस है, एफ ई टू प्लस ने क्या किया, इलेक्ट्रॉन लूज किया ना, टू प्लस ने इलेक्ट्रॉन लूज किया, जैसे इलेक्ट्रॉन लूज किया तो ये टू प्लस से थ्री प्लस हो गया, मतलब, मतलब इसने इलेक्ट्रॉन जैसे लूज किया इसका पॉजिटिव चार्ज बढ़ गया। तो Oxidation यही कहती है कि लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, और उसमें क्या होता है कि पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाता है। तो ठीक है, यहाँ पे भी पॉजिटिव चार्ज बढ़ा, टू प्लस से क्या बढ़ गया, थ्री प्लस, ठीक है। फिर उसके बाद जैसे ये एम जी है, मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम में क्या है, मैग्नीशियम का क्या होता है, टू एट टू। अब ये दो इलेक्ट्रॉन्स लूज करेगा, दो इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, टू, मैग्नीशियम क्या करेगा, दो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। जैसे दो लूज करेगा तो यहां पे क्या आएगा, टू प्लस, यहां पे क्या आ गया, मैग्नीशियम से, मैग्नीशियम जीरो से टू प्लस, मतलब पॉजिटिव चार्ज बढ़ गया, लूज करने पे पॉजिटिव चार्ज बढ़ गया। तो यहां पे Negative charge, M N O four two negative था, जैसे इसने इलेक्ट्रॉन लूज किया इसका टू नेगेटिव से माइनस वन हो गया, टू नेगेटिव से माइनस वन, मतलब नेगेटिव चार्ज डिक्रीज हो गया। ठीक है, ये इसको मैं समझाता हूं सही ढंग से। देखिए जैसे सपोज, सपोज मेरे पास क्लोरीन नेगेटिव था, है ना, जैसे मेरे पास क्या था, क्लोरीन नेगेटिव, क्लोरीन का एक सेकंड देखो जरा इसको ध्यान से, मान लो क्लोरीन का नेगेटिव था ना, इसका मतलब इसने टू एट एट किया होगा, क्योंकि क्लोरीन का वैसे टू एट सेवन होता ना, वैसे वो क्या करेगा, एक उसने इलेक्ट्रॉन ले लिया, जब उसने ले, ले लिया होगा तो उस पर नेगेटिव माइनस वन चार्ज आ गया होगा। देखो ना इसको ऐसे जब समझो, क्लोरीन था, क्लोरीन ने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन लिया, अभी मैं लूज की बात नहीं कर रहा, मैं सिंपल अभी समझो आप, जब ये लेता तो इस पर चार्ज क्या आएगा, सी एल नेगेटिव। चलो ये मैंने सी एल नेगेटिव ले लिया, ये सी एल नेगेटिव ले लिया, अब सी एल नेगेटिव ले लिया। अब देखना सी एल नेगेटिव जब अपना इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, क्योंकि इसके पास अब कितने आ गए, टू एट सेवन से इसके कितने हो गए, टू एट एट हो गए, मतलब इसके पास टू एट एट है, टू एट एट है, यहाँ पे देखो टू एट एट यही उठाया मैंने यहां से। तो ये क्या हुआ, जब इससे इलेक्ट्रॉन निकल गया, निकल गया, इसके पास एक्स्ट्रा जो इलेक्ट्रॉन था वो चला गया, चला गया यहां से। अब ये क्या बन गया, टू एट सेवन बन गया ना, टू एट सेवन यही बन गया, टू एट एट से टू एट सेवन बन गया, मतलब क्लोरीन नेगेटिव से क्या बन गया, क्लोरीन अकेला बन गया, मतलब माइनस वन से ये क्या आ गया, जीरो आ गया। इसका मतलब नेगेटिव चार्ज कम हो गया, माइनस वन से जीरो चला गया, माइनस वन, माइनस से, माइनस से जीरो की तरफ चला गया, नेगेटिव चार्ज कम हो गया। वैसे यहां पे भी तो हो रहा है, नेगेटिव चार्ज जैसे ही इलेक्ट्रॉन लूज किया जाता है तो नेगेटिव चार्ज कम हो जाता है, पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाता है। यहाँ पे देखो पॉजिटिव चार्ज क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, जीरो से प्लस वन, यहाँ पे जीरो था प्लस टू हो गया, यहाँ पे टू प्लस था, टू प्लस से थ्री प्लस हो गया। Oxidation में, Oxidation में पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाता है, नेगेटिव चार्ज कम हो जाता है। ठीक है, क्लियर। और यहाँ पे समझने वाली चीज कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होते हैं, सॉरी हाँ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होते हैं, जो Oxidation करते हैं वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट नहीं होते, ये ध्यान रखना। ये वाले जो Oxidation कर रहे हैं ये reducing agents होते हैं, उलट करना है, जो Oxidation करते हैं वो, जो Oxidation करते हैं वो reducing agents हैं। ये कभी ना सोचना, कभी दिमाग में ना Oxidation करते हैं तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होंगे, नो, ऐसा नहीं है। Oxidation, Oxidation वाले बंदे कौन है, रिड्यूसिंग एजेंट, उलट करना है, Oxidation वाले reducing agents. ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं फटाफट रिडक्शन पे। देखो अब रिडक्शन पे क्या होगा, रिडक्शन पे क्या होगा, रिडक्शन पे क्या होगा, जो हमने कहा कि पॉजिटिव चार्ज बढ़ता था, अब यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज कम होगा, नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा, इंक्रीज हुआ, नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा और पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज कम, नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा, उलट, उससे उलट। इसको मैं डाल देता हूं। अब देखो, अब हम बात करते हैं, अब हम बात करेंगे रिडक्शन की। रिडक्शन क्या है? रिडक्शन क्या है? It is a process in which an atom और ion gain one और मोर इलेक्ट्रॉन्स। ऑक्सीडेशन क्या था? लूज करना। रिडक्शन क्या है? गेन करना, इलेक्ट्रॉन्स को गेन करना। जब इलेक्ट्रॉन जैसे ही गेन करेगा, इलेक्ट्रॉन्स जैसे ही गेन करेगा तो क्या होगा? पॉजिटिव चार्ज, मैंने भी बताया था, कम होगा, नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा। ठीक है, देखिए एग्जांपल्स। Cl था, चार्ज यहां पे जीरो लगा लो, ठीक है, हालांकि इसमें क्लोरीन Cl2 लेते हैं, मैं वैसे, वैसे आपको समझा रहा हूं। Cl में एक इलेक्ट्रॉन जैसे इसने लिया, जैसे इसने लिया क्या हो गया, जीरो से माइनस वन, नेगेटिव चार्ज क्या हो गया, बढ़ गया, नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा, बढ़ ही रहा है। देखो जैसे इलेक्ट्रॉन लिया नेगेटिव चार्ज बढ़ गया, पहले नहीं था अब नेगेटिव हो गया। पॉजिटिव चार्ज कम हो रहा है, Fe three plus plus electron Fe two plus, three plus से टू प्लस हो गया। देखो ये Fe three plus क्या, क्या Fe three plus, Fe three plus क्या शो कर रहा है? Fe three plus show कर रहा है कि इसके पास, इस बेचारे ने, इसके पास तीन इलेक्ट्रॉन्स की कमी है, तीन प्लस लेके बैठा है बेचारा, कहता है यार मुझे तीन इलेक्ट्रॉन्स दे दो, मेरे पास तीन इलेक्ट्रॉन्स की कमी है, जब मिल जाएगी तो मैं बिल्कुल न्यूट्रल हो जाऊंगा। ठीक है, तो ये क्या चाहता है, ये क्या चाहता है, वैसे तो तीन इलेक्ट्रॉन्स ही मिल जाए, चलो एक इलेक्ट्रॉन जैसे मिला तो, एक इलेक्ट्रॉन जैसे ही मिला तो क्या बन गया, Fe two plus बन गया, Fe two plus बन गया, खुश हो गया, चलो ठीक है थ्री प्लस से बात बनी तो मैं टू प्लस हो गया, मतलब एक इलेक्ट्रॉन। ये क्या कर रहा है, अब, अब इसके पास कितनी कमी है, अब इसके पास कितने की कमी है, दो की कमी है ना। चलो एक बार फिर कर देते हैं, इसका इलेक्ट्रॉन और दे देते हैं इसको, अब ये और खुश हो गया, Fe plus हो गया। अब कितनी कमी है, फिर इसको इलेक्ट्रॉन दे दो, फिर क्या बन गया, Fe। अब कितना बन गया, Fe। अब इसके पास कोई कमी नहीं है, यहां पे क्या था, तीन का, तीन इलेक्ट्रॉन्स की कमी थी, बेचारे को एक मिल गया तो ये टू प्लस हो गया। मतलब देखो यहां पे क्या हो रहा है, थ्री प्लस से टू प्लस हो रहा है, मतलब थ्री प्लस से टू प्लस मतलब पॉजिटिव चार्ज कम हो रहा है, ठीक है, रिडक्शन में पॉजिटिव चार्ज कम हो रहा है। फिर बेचारे के पास दो की कमी थी, कहता है यार एक तो दे दो, जैसे एक मिला Fe plus बन गया, Fe plus बने कब, कब, जब उसने गेन किया, एक इलेक्ट्रॉन गेन किया। ये टू प्लस क्या शो कर रहा था, इसके पास दो की कमी है, चलो हमने एक दे दिया, एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, इसने एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया, Fe plus बन गया, मतलब प्लस टू से क्या बन गया, प्लस वन, पॉजिटिव चार्ज क्या हो गया, डिक्रीज हो गया।
अब ये प्लस वन क्या शो कर रहा है, सिर्फ एक की कमी है, एक की कमी है बस। इसको एक और इलेक्ट्रॉन दे दिया, इसने गेन कर दिया, एक और इलेक्ट्रॉन गेन कर दिया, तो क्या बन गया ये, ये क्या बन गया, एफ ई बन गया। मतलब अब इस पे, इस, इस पे चार्ज कोई नहीं है, इसका मतलब पॉजिटिव से न्यूट्रल चार्ज पे आ गया। पॉजिटिव से मतलब पॉजिटिव चार्ज क्या होता गया, जैसे जैसे गेन करता गया पॉजिटिव चार्ज कम होता गया, कम होता गया, कम होता गया, यहां तक आ गया। ये पॉजिटिव चार्ज क्या इंडिकेट करता था कि उस एटम आयन के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स की कमी है। अब उसको वो इलेक्ट्रॉन्स दे दे तो वो उसका चार्ज वो क्या हो जाएगा, उसका चार्ज कम होता जाएगा, पॉजिटिव चार्ज कम होता जाएगा। ठीक है, तो यही चीज तो बता रहा है। तो ठीक है, कॉपर टू प्लस के पास भी ऐसी ही है, कॉपर टू प्लस क्या शो कर रहा है, दो की कमी है। अब इस बेचारे को दोनों इलेक्ट्रॉन मिल गए, सीधा ही टू प्लस से यहां पे आ गया, अब पॉजिटिव से जीरो पे आ गया, मतलब पॉजिटिव चार्ज कम हो गया। तो सीएल नेगेटिव का भी तो, सीएल का भी तो यही हाल था, सीएल का भी तो यही हाल था, जैसे मैंने पिछली एग्जांपल भी की थी। सीएल में क्या था, इसके पास क्या था, टू एट सेवन, ठीक है। तो इसने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन इसको मिल गया, जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन मिल गया इस पे, ये तो बेचारा न्यूट्रल था ना, इसको एक इलेक्ट्रॉन मिल गया तो सी एल माइनस वन बन गया। माइनस जब आता है तो ये इंडिकेट करता है कि उसके पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन पड़ा हुआ है। सी एल माइनस वन क्या था, उसके पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन पड़ा हुआ था। ठीक है, तो क्या हुआ, नेगेटिव चार्ज क्या होता है, नेगेटिव चार्ज क्या होगा वहां पे, आपका पॉजिटिव चार्ज क्या होगा, हमारा पॉजिटिव चार्ज कम होगा, नेगेटिव चार्ज क्या होगा, बढ़ेगा। ठीक है, नेगेटिव चार्ज जीरो से माइनस वन, मतलब जीरो से नेगेटिव की तरफ चला गया, मतलब नेगेटिव चार्ज बढ़ गया। अब ये चीज क्या थी, ये रिडक्शन करता है ना, ये रिडक्शन करता है पर रिड्यूसिंग एजेंट नहीं है। ये चीज मेरा लाइन याद रखना, रिडक्शन है, रिड्यूसिंग एजेंट नहीं है। ये क्या है, oxidising agent, oxidising agent जो रिडक्शन करता है, जो दिखता है, वो कहते हैं ना हर चमकती चीज सोना नहीं होती ना, वैसे वही चीज है। ये रिडक्शन है, रिड्यूसिंग एजेंट नहीं है। Oxidation है, oxidising agents नहीं है, वो उलट। Oxidation है तो reducing agents है, रिडक्शन है तो वो oxidising agents है। ठीक है, तो ये क्या थी हमारी रिडॉक्स का मतलब, Redox reaction में रिडॉक्स का मतलब रेड मतलब रिडक्शन, ऑक्स मतलब Oxidation. मतलब आपको पता चला होगा कि oxidation reduction एक्चुअल में क्या है। Oxidation सिंपली लूज करना, oxidation reduction का मतलब इलेक्ट्रॉन्स को गेन करना। ठीक है, तो हमने आपको, मैंने पूरा आपको एग्जाम्पल के साथ समझा दिया। तो ये रिडक्शन और Oxidation दोनों साइमल्टेनियसली होती हैं, ये नहीं कि रिडक्शन पहले होगी Oxidation बाद में होगी, साइमल्टेनियसली। ठीक है, तभी कोई लूज करेगा अगर कोई लेने वाला होगा। जैसे हम जा रहे हैं, कहीं जा रहे हैं, हम ऐसे थोड़ी पैसे बांटते जाएंगे, है ना। कोई बेचारा जिसको नीडी है ना, कोई गरीब बंदा बाहर बैठा हुआ वहाँ पे ना, बैगर वगैरह हो, हमें लगता है कि वो नीडी है तभी हम उसको पैसे दे रहे हैं, हम तभी उसकी जेब से पैसे निकाल, अपनी जेब से पैसे निकाल के उसको दे रहे हैं। ऐसा तो नहीं है बाजार में जाते पैसे बांटते जाते, ऐसे ऐसे नहीं होता। हमें कोई लगता है कि वो गेन करने वाला है तभी हम लूज करते हैं। तो ये दोनों चीज़ क्या है, साइमल्टेनियसली चलती है। हम ऐसे कभी पैसे नहीं बांटते, ठीक है। हमें लगता है कि वहां पे वो बैगर बैठा है तभी हमारी जेब में से वो पैसे निकलते हैं, हम उसको देते हैं। हम किसी और बंदे को क्यों नहीं दे देते, ठीक है। हमें लगता है कि वो लेने वाला था। ऐसी रिएक्शंस में भी सेम है, oxidation reduction taking place simultaneously, एक ही टाइम पे दोनों चीजें होंगी, ठीक है। तो एक और छोटी सी फटाफट से एक एग्जांपल आपको बता दूं पूरी। जैसे सपोज देखो एक एग्जांपल लेते हैं फटाफट। जिंक है, जिंक कॉपर सल्फेट, और ये क्या बनता है, जिंक सल्फेट प्लस कॉपर। ये हमारा सॉलिड, ये हमारा एक्वस, ये एक्वस और ये सॉलिड। चलो इसको तोड़ते हैं, मैं बताऊंगा आपको कि कौन Oxidation कर रहा है, कौन रिडक्शन कर रहा है, कहाँ पे चार्ज बढ़ रहा है, कहाँ पे चार्ज कम हो रहा है। चलो यहाँ पे देखो, ये जिंक है, ठीक है, जिंक, इसको तोड़ दो, C U two plus ion plus sulphate two negative ion पे तोड़ते हैं, एक्वस एक्वस एक्वस, यहाँ पे भी जिंक टू प्लस में टूटेगा और सल्फेट टू नेगेटिव में टूटेगा, ये भी एक्वस, ये भी एक्वस और ये कॉपर सॉलिड। चलो अब इसमें से कॉमन क्या है ये काट देता हूँ, ठीक है। अब बचा गया, देखो ध्यान से देखना, अब बचा गया zinc plus copper two plus, zinc two plus और कॉपर सॉलिड, ये एक्वस, ये एक्वस, ये सॉलिड। देखो अब बताओ मुझे कि कौन Oxidation कर रहा है, कौन रिडक्शन कर रहा है, ठीक है जी बताओ, सिंपल है। जो जहां पे पॉजिटिव चार्ज बढ़ जाए, बढ़ गया, जो हम जहां पे पॉजिटिव चार्ज बढ़ गया वो Oxidation कर रहा है, ठीक है, यस। तो जिंक से जिंक टू प्लस हो गया, जीरो से टू प्लस हो गया, इसका मतलब ये क्या कर रहा है, Oxidation. मतलब यहां पे क्या है, या मैं क्या कहूं, Oxidation नंबर क्या हो गया, बढ़ रहा है। Oxidation नंबर का बढ़ना, चार्ज का बढ़ना, जीरो से प्लस टू चला गया, तो ये क्या कर रहा है, Oxidation ही कर रहा है, Oxidation ही कर रहा है। तो मैंने कहा अच्छा अब ये रिड्यूसिंग एजेंट है oxidising एजेंट, ये Oxidation कर रहा है पर oxidising एजेंट नहीं है, फिर क्या है, reducing agents, ठीक है। यहां से पता चल गया। कॉपर टू प्लस की बात करें, यहां पे, यहां से यहां देखो, यहां पे पॉजिटिव चार्ज कम हो गया, पॉजिटिव चार्ज क्या हो गया, पॉजिटिव चार्ज क्या हो गया, कम हो गया। तो पॉजिटिव चार्ज जहां पे कम होता है वो क्या करता है, रिडक्शन करता है। पॉजिटिव चार्ज कम मतलब रिडक्शन, मतलब Oxidation number, पॉजिटिव चार्ज का मतलब Oxidation नंबर कम हो गया, रिडक्शन कर रहे हैं। रिडक्शन का मतलब ये आप उसने दो प्लस थे, दो प्लस ने दो इलेक्ट्रॉन जिसने लूज की, इसने दो प्लस, टू प्लस से इसको दो गेन किए, इसने इलेक्ट्रॉन्स दो गेन किए, गेन करके ये ये चीज बन गया। तो गेन किए मतलब, गेन किए मतलब इसने क्या किया, रिडक्शन किया, ठीक है। यहां से देख लो, जिंक ने क्या किया, जिंक ने दो इलेक्ट्रॉन लूज किए तो जिंक टू प्लस बन गया, ठीक है। इसका मतलब इसने Oxidation किए क्योंकि पॉजिटिव चार्ज बढ़ गया, दो इलेक्ट्रॉन ले लिए। अब जो दो इलेक्ट्रॉन्स गए थे वो किसने ले लिए, ये वाला शेर बैठा हुआ है यहाँ पे, इसने दो इलेक्ट्रॉन्स गेन किए और ये क्या बन गया, कॉपर सॉलिड बन गया। इसने मत, इसका मतलब इसका क्या था, रिडक्शन, मतलब पॉजिटिव चार्ज कम हो गया। तो रिडक्शन में पॉजिटिव चार्ज कम ही होता है, Oxidation में पॉजिटिव चार्ज बढ़ता ही है। तो ये चीज वही प्रूव कर रही है, तभी मैंने ये एग्जांपल दिया आपको कि आपको ये Oxidation reduction का कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। तो क्या हुआ, जिंक से इसने लूज, लूज किया तो जिंक टू प्लस बन गया, कॉपर टू प्लस ने गेन किया क्योंकि टू प्लस था ना, इसको दो की कमी या दो इलेक्ट्रॉन्स मिल जाए, तो ये दो इलेक्ट्रॉन्स लेके सी यू बन गया, कॉपर बन गया। तो यहाँ पे चार्ज क्या हो गया, पॉजिटिव चार्ज कम हो गया, पॉजिटिव चार्ज कम मतलब Oxidation नंबर कम हो गया, मतलब उसने की, की रिडक्शन की। यहाँ पे क्या हुई, Oxidation, ठीक है, इसका Oxidation नंबर बढ़ गया। तो ये क्या था, Oxidation क्या थी, रिड्यूसिंग एजेंट। तो ये रिडक्शन क्या है, reducing agent, no reduction, reduction वाला oxidising agent, यस, रिडक्शन वाला oxidising agents, ठीक है। तो ये था हमारा आज का कॉन्सेप्ट Oxidation और reduction पे, हमने इसे डीपली स्टडी किया आज, पढ़ा, ठीक है। आप एक बार, एक दो बार देखो वीडियो को, समझो, कंफ्यूज नहीं होना कि आप Oxidation क्या थी, रिडक्शन क्या थी। एक चीज़ याद रख लो, Oxidation या रिडक्शन, ठीक है। तो oxidising, reducing agent, oxidation reduction का जो कंफ्यूजन था शायद आपको आज वो हम कह सकते हैं दूर हो गया होगा। तो होप आपको ये लेक्चर अच्छे से क्लियर हो चुका है, ठीक है। अगली अब दोबारा वीडियो में आगे स्टडी करेंगे, आगे पढ़ेंगे Redox reaction के बारे में, पर ये बेस क्लियर करना बहुत ज़रूरी था क्योंकि ये भी स्टूडेंट्स को ये भी चीज़ें नहीं पता होती, ठीक है। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही था, मुझे इजाज़त दीजिए, नए वीडियो में दोबारा हाजिर होंगे, तब तक के लिए इजाज़त, thank you, good bye, take care.